अस्सलाम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Jhoom. आखिरकार आर्यन और मरियम की जुदाई के दिन ख़त्म हो ही चुके। आज दिन ख़त्म हुए तो आर्यन बहुत खुश है कि अब तो भागकर मरियम के पास जाता है, उसके आंखों पर पट्टी बांधी और उसे सरप्राइज़ देने लगा। मरियम भी बहुत खुश है, वो आकर उसको केक कटवाता है कि आज जुदाई के दिन ख़त्म हो गए। दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश हैं। तो यहाँ पर शहरी भी तंजन मरियम को मुबारकबाद देने लगा, तुम्हारा हीरो जीत गया। मरियम की तो खुशी की इंतहा ही नहीं, खिलखिलाकर हंसने लगी। और आर्यन का तो बस नहीं चलता कि मंगनी की बजाय डायरेक्ट आज ही निकाह कर ले मरियम से। लेकिन अब शेरी ने महविश के कहने पर एक और शर्त मरियम के सामने रख दी। मुझे अच्छा नहीं लगेगा कि अगर आर्यन की माँ उसकी खुशी में शरीक ना हो। आर्यन की माँ बीमार है, हॉस्पिटलाइज्ड है, ज़रूर आर्यन को इनवाइट करना चाहिए। तो मरियम भी हाँ में हाँ मिलाती है और आर्यन को मना ही लेती है इस बात के लिए कि वो अपनी माँ को ज़रूर अपनी मंगनी में बुलाए। अब मरियम ये नहीं जानती कि उनके हॉस्पिटल में जो शैला कैंसर की मरीज़ा है वही आर्यन की माँ है। लेकिन यहाँ पर आर्यन की माँ तक ये खुशखबरी पहुँच ही गई कि उसकी बेटे की मंगनी है और वो भी इनवाइटेड है। बहुत ही खुश हो जाती है कि जीने की उम्मीद दोबारा से जागने लगी। अब वो मरियम को, जैसे कि वो उसकी डॉक्टर है, उससे अपनी खुशी शेयर करते हुए एक नेकलेस दिखाती है, चेन दिखाती है और कहने लगी, ये मैं अपनी बहू को दूंगी। हमारे ख़ानदान में रवाज है कि बहू की मुंह दिखाई पर उसको कुछ ना कुछ देते हैं, तो मैं ये अपनी बहू को दूंगी। यहाँ पर मरियम उनकी ये खुशी देखकर बहुत खुश है। आखिरकार आर्यन को पता चल गया कि उसकी माँ मरियम के हॉस्पिटल में है, तो वो अपनी माँ से मिलने भी आता है। इतने अरसे के बाद जो आया तो अपने आंसुओं को रोक नहीं पाया और माँ भी ज़ारो कतार रोती रही। बेटे का मुंह अपने हाथों में लेकर अपनी ममता को तसल्ली देती रही और बेटा भी बिलख बिलख कर रोता रहा, जैसे कि अपने बचपन की सारी कमी पूरी कर रहा है। ऐसे में मरियम भी इनको देखकर जज्बाती हो जाती है, क्योंकि मरियम के भी तो पेरेंट्स नहीं, वो समझ सकती है कि आर्यन किस सिचुएशन में है और इतना जज्बाती क्यों हो गया। वो भी रोने लगती है तो तभी माँ को पता चलता है कि उनकी बहू और कोई नहीं, यही डॉक्टर मरियम है। अब वो इस बात से भी बहुत खुश हो जाती है क्योंकि डॉक्टर मरियम उन्हें भी बहुत पसंद है। आखिरकार मंगनी का दिन भी आ ही जाएगा। यहाँ पर सभी बहुत खुश हैं, लेकिन यहाँ पर शेरी और महविश अपने प्लान के मुताबिक धमाका तो ज़रूर करेंगे और इनकी खुशियों को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। बहुत मुमकिन है कि यहाँ पर बेटे के सदमे की वजह से माँ की डेथ हो जाए।
अभी जो आर्यन ने माँ को पाया था, माँ को इतने अरसे के बाद देखा था, क्या पता वो अब इस दुनिया से ही चल बसे सिर्फ इस महविश और शहरी की वजह से। लेकिन फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है आर्यन की माँ की डेथ हो जाएगी या नहीं? ज़रूर आप भी अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में कीजिएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप बआसानी देख सकें। अल्लाह हाफिज़।